O B E O B E का मतलब होता है कि OPEN book examination, जो हम बुक खोल के देखते हुए आंसर देते हैं उसे बोलते हैं कि OPEN book examination. आजकल के जो पेपर हो रहे हैं दो तरीके से हो रहे हैं कोरोना काल में। पहला जो है वो तो physical mode हो रहा है, दूसरा जो है remote mode हो रहा है। तो physical mode जो जो होता है उसमें पेपर आपको कॉलेज में जाके देना पड़ता है, वहाँ पे आपको कॉलेज में जाके देना पड़ता है, कॉलेज में आपको पेपर दिया जाता है जिस तरह होता है उसी तरह आपको तीन घंटे का टाइम दिया जाता है, उसी तरह आपको क्वेश्चन करके देना पड़ता है। तो आप लोग डिसाइड कर लीजिएगा कौन सा मोड देना है। और जो दूसरा मोड है वह है remote mode, ये आपको कॉलेज जाके देना पड़ता है। तो इसे अच्छे से समझते हैं क्या है इसमें। और दूसरा जो है वह है रिमोट। जब आप अभी एग्जामिनेशन फॉर्म भरे होंगे तो वहाँ ऑप्शन दिया होगा फिजिकल और ये दूसरा होगा आईसीटी बेस्ड फैसिलिटी, यानी कि आईसीटी मतलब remote mode. आप ऑनलाइन देना चाहते हैं ऑफलाइन, तो वहाँ पे अगर आप ऑनलाइन भरते हैं तो आपको घर बैठे बैठे पेपर देना पड़ेगा। घर बैठे बैठे पेपर जो ऑनलाइन का सिस्टम है उसमें यह है कि आपको एक पोर्टल होता है, वहाँ पे आईडी कुछ दिनों पहले बनवा ली जाती है, आप उस पर आईडी से लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे एक समय में आपको पेपर दिया जाता है, पेपर अपलोड वहाँ कर दिया जाता है, तो आपके सामने आ जाएगा पेपर और आपको टाइम दिया जाता है, तीन से चार घंटे दिए जाते हैं कि आप तीन घंटे के अंदर चार क्वेश्चन करके अपलोड कर दिया। हर क्वेश्चन को अलग अलग वहाँ दिया रहता है सारी चीज़ें, ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं दिया रहता, वहाँ दिया रहता है कि पहला क्वेश्चन उसके सामने अपलोड फाइल, दूसरा क्वेश्चन अपलोड फाइल, तीसरा क्वेश्चन उसके सामने लिखा रहता है अपलोड फाइल। तो आपको जो सा वहाँ जितने भी क्वेश्चन होते हैं छः सात, उस कौन सा क्वेश्चन आप कर रहे हैं उस पर क्लिक करके आप उसे पीडीएफ बना के पहले से ही फ़ोटो खींच के रखिए और तुरंत उस पर अपलोड कर दीजिए। तो इसके लिए कितना टाइम मिलता है, देखो जैसे तीन घंटे पेपर के टाइम मिलते हैं उसे कॉलेज में भी उतना ही मिलता है, तीन घंटे का मिलता है। पर ऑनलाइन जो होता है घर बैठे बैठे आप देंगे उसमें एक आध मिनट आपको, एक आध मिनट नहीं सॉरी, एक घंटे एक्स्ट्रा मिलते हैं। तीन घंटे आपको पेपर करने के मिलते हैं और एक घंटे आपको अपलोड करने के मिलते हैं, क्योंकि साइट पे बहुत लोग, लाखों लोग पेपर दे रहे होते हैं, इसलिए थोड़ा स्लो चलती है। इसलिए कोशिश करना कि आप जितना जल्दी हो सके पेपर आराम से बना के। और एक बात का और ध्यान रखना कि जो पेपर होता है आप उसे जो एक पीडीएफ होगी वो सात एमबी से कम होनी चाहिए, सात एमबी से ज़्यादा अपलोड नहीं लेता। इसलिए आप वो भी सिस्टम में इसको ध्यान रखना कि आप physical mode दे रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, अगर ऑनलाइन दे रहे हैं तो कोशिश करना कि जो आप पीडीएफ वहाँ पे अपलोड करेंगे वो सात एमबी से कम ही होना चाहिए, यानी कि आप उसे स्मॉल लेंथ उसकी कम लेना, स्मॉल एमबी में कन्वर्ट कर लेना, तब अपलोड करना, जिससे जल्दी हो जाए। तो आप लोगों को बस ये इन्फॉर्मेशन देना था। आप लोग जो अधिकतर लोग यही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि ओ बी दो तरीके से हो रहा है सर, इसमें कौन सा भरें। तो देखो मैं तो यही कहूँगा कि अभी जिस तरह से पढ़ाई हुई है आप घर से आईसीटी बेस्ड भरना remote mode ज़्यादा सही रहेगा। आप घर पे आराम से बुक लाइए, आराम से देख के, और इसमें थोड़ा ओ बी जो physical mode है उससे ज़्यादा टाइम मिलता है, इसलिए मैं ये कह रहा हूँ, क्योंकि आप कॉलेज में जाएंगे, कॉलेज में तीन घंटे मिलेगा, उतने ही क्वेश्चन करने होंगे देख देख के तो, और अगर चार घंटे मिलते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अभी कोई नोटिस नहीं आया है और एग्ज़ाम फॉर्म का, का लिंक आ चुके हैं, बहुत सारी जगह लिंक आ चुके हैं सब। देख मैं इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि अलग-अलग यूनिवर्सिटियों का अलग-अलग लिंक होता है, तो आप अपनी यूनिवर्सिटी से या साइट पे जाके कहीं पर भी ले सकते हैं और वहाँ से एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं। और वहाँ आपको पेपर ऐड करने के लिए भी देते हैं, तो वहाँ पेपर आप ऐड करते जाइए। ये ऐसा नहीं कि एक पेपर ऐड करके सबमिशन करते हैं, नहीं, एक पेपर ऐड हो गया तो फिर उसी तरह से दूसरा तीसरा पेपर भी आपको ऐड करना पड़ेगा, तब जाके फाइनल सबमिशन कीजिएगा। अगर फाइनल सबमिशन पहले ही कर देंगे तो आपको दिक्कत होगी, फिर एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा, इसमें भी बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। और दिसंबर डेट शीट भी आ गई है, दिसंबर में आपके पंद्रह या बारह दिसंबर से पेपर चालू होने वाले हैं, सभी के जितने भी हैं सबके पेपर चालू होने वाले हैं, तो आप लोग तैयार हो जाइए। वो भी सिस्टम बहुत अच्छा सिस्टम है, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप लोग कोशिश करिए कि सारी चीज़ें और सारी डिटेल आप लोग आराम से फिल करें और भर दें। Thank you, thank you so much. Video like कर देना और सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को अगर पसंद है तो। Thank you, thank you so much.